तो हेलो बच्चों, आज हम लोग chapter number thirty six Indian institution के बारे में पढ़ेंगे। इंस्टीट्यूशन का मतलब होता है संस्थान, ठीक है? तो यहाँ पे इस चैप्टर में क्या लिखा हो कि जब आप बड़े हो जाएँगे तो आप बड़े बड़े हायर एजुकेशन के लिए बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन में पढ़ेंगे, ठीक है? तो वो उसी इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड इस चैप्टर में बात की जा रही है। टोटल क्वेश्चन एट हम लोग को इस चैप्टर में करना है, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। तो All India Institute of Medical Science कहाँ सिचुएटेड है? तो दिल्ली, एम्स के बारे में बोल रहा है, एम्स दिल्ली में सिचुएटेड है। फिर क्वेश्चन नंबर टू में आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है? इफ़ यू इफ़ योर अगर आपका भाई इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए Saint Joseph college sorry Saint Stephen college में पढ़ाई कर रहा होता तो वो किस सिटी में रहता? तो दिल्ली में ही रहता, क्योंकि सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली में है, सिचुएटेड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोल रहा है? ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट है, these institute are better known, इनको I I M A, I I M B, I I M K के नाम से जाना जाता है। तो ये आई I am का मतलब क्या होता है? तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है। Question number four, this university was established, इसकी स्थापना 1985 में हुई थी और ये प्रमोट करता है ओपन यूनिवर्सिटी प्रोग्राम को और distance education of the country. मतलब इसका कहने का मतलब डिस्टेंस एजुकेशन ये होता है कि आप कहीं भी रहते हो दुनिया के, मतलब कंट्री के किसी भी कोने में रहते हो, अगर आप चाहोगे कोई भी कोर्स करना तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो यही बोलना चाह रहा है। तो ये इंस्टीट्यूट उसको प्रमोट करता है। तो ये कौन सी यूनिवर्सिटी के बारे में बात की जा रही है? तो Indira Gandhi national open university के बारे में बात की जा रही है। क्वेश्चन नंबर फाइव आ जाते हैं। शांति निकेतन जो कि रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा स्थापित की गई थी, उसको कन्वर्ट कर दिया, वाज कन्वर्टेड इनटू यूनिवर्सिटी, उसको इन यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर दिया गया 1918 में, ठीक है। और एंड उसको उसका फिर से जो नाम दिया गया, नामांकन नामांकन जो किया गया उस वो क्या था? तो विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से वो, वो अब जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है, अगर आप फिल्म लाइन इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं तो फिर आप कहाँ ज्वाइन कीजिएगा? तो I F T I I Pune में। तो एफ टी आई आई का स्टैंड मतलब क्या स्टैंड करता है? तो film and television institute of India, ठीक है। बहुत ही ईजी है, बस मेमोराइज करना है, बाकी जो थोड़ा मोड़ा एक्सप्लेनेशन का पार्ट है वो मैं कर ही रही हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन में आ जाते हैं, where is the National Defence Academy situated? कहाँ सिचुएटेड है नेशनल डिफेंस अकेडमी? तो खड़कवसला, ठीक है? क्वेश्चन नंबर एट में आ जाते हैं which is is considered to be most ancient university of India तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो कि कहाँ सिचुएटेड है? बिहार में। अब कोई, अब ये चैप्टर तो फिनिश हो गया, अब हम लोग फैक्ट बाइट्स करते हैं। तो सिटी मॉन मॉन्टेसोरी ठीक है? तो सिटी मॉन्टेसरी स्कूल लखनऊ में सिचुएटेड है, जो कि मतलब largest school in in the world पूरे दुनिया में सबसे लार्जेस्ट स्कूल है, सबसे बड़ा है स्टूडेंट्स के मामले में। मतलब बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ते हैं और ये लखनऊ में सिचुएटेड है। क्या नाम था? तो सिटी ये मॉन्टेस मॉन्टेसरी स्कूल, ठीक है? चलो तो इसी तरह से हम लोग ने ये चैप्टर भी फिनिश कर लिया। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो please like, share and subscribe my channel. और हाँ, मैं ना एक सीरीज़ बना रही हूँ जिसमें मैं जल्दी जल्दी आ, मैं कोशिश कर रही हूँ कि ये डालूँ, क्योंकि आ, बच्चों ने ही रिक्वेस्ट किया था मुझे कि मैम प्लीज़ आप मतलब वीडियो डालिए उनका एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी है। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियोस पसंद आ रही होगी। Thank you so much.